Dear students good evening last class में अपन बात कर रहे थे कि समुच्चय क्या होता है। यानी सेट है वो क्या होता है, उसके बाद में अपन ने बात कर रहे की थी, उपसमुच्चय की बात अपने की थी, उसके बाद में अपन बात कर रहे थे कार्टेशियन प्रोडक्ट की। जैसे अपन संख्याओं का गुणा कर सकते हैं, वैसे भी अपन क्या कर सकते हैं, समुच्चयों का भी गुणा कर सकते हैं, जो कि क्या कहलाता है, कार्तीय गुणनफल कहलाता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट कहलाता है। उससे आगे अपन एक नया टॉपिक पढ़ रहे हैं, देखो संबंध, रिलेशन, जो कि एग्जाम की दृष्टि से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कम से कम एक या दो क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। एक तो इसके अंदर होता है जैसे कोई भी संबंध दे देंगे, फिर ये पूछेंगे इसका प्रांत क्या होगा, डोमेन क्या होगा, या परिसर यानी रेंज क्या होगा, तो उससे संबंधित क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। या कोई भी संबंध डिफाइन कर देंगे, फिर पूछेंगे कि ये समतुल्य संबंध है यानी रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है यानी सममित है, ट्रांजिटिव है यानी संक्रामक है, या मान लो तुल्यता संबंध है, इक्विवेलेंस रिलेशन है, तो उससे संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। तो एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कम से कम एक या दो क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। देखो सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं इसकी डेफिनेशन की बात कर रहे हैं। देखो तो बिल्कुल आ, आसान सी डेफिनेशन है, कार्तीय गुणनफल, कार्तीय गुणनफल ए क्रॉस बी का, कार्तीय गुणनफल ए क्रॉस बी का प्रत्येक उपसमुच्चय ए से बी में संबंध कहलाता है, ए से बी में संबंध कहलाता है। यानी कार्तीय गुणनफल ए क्रॉस बी के जितने भी उपसमुच्चय होंगे उन सबको अपन क्या कह सकते हैं, ए से बी में अपन संबंध कह सकते हैं। जैसे अगर अपन देखें, जैसे ए बराबर ले लिया अपन ने, मान लो वन टू ले लिया, देखो ए बराबर अपन ले रहे हैं वन टू ले रहे हैं, बी बराबर अपन ले रहे हैं मान लो थ्री फोर ले रहे हैं। देखो तो ए क्रॉस बी अपन डिफाइन कर सकते हैं। देखो ए क्रॉस बी की डेफिनेशन अपन ने पढ़ी थी। देखो पहला अवयव आपको ए से लेना है, दूसरा अवयव बी से लेना है, जितने भी क्रमित युग्म अपन, अपन बना सकते हैं वो क्रमित युग्म अपन बना, बना देंगे। देखो पहला अवयव ए से लेंगे, दूसरा अवयव बी से लेंगे तो आएगा देखो एक तीन, फिर आएगा एक चार, फिर आ जाएगा दो तीन, फिर आएगा दो चार। यानी जितने भी क्रमित युग्म बना सकते हैं वो सारे क्रमित युग्म बना देंगे। देखो ये क्या कहलाता है, ए क्रॉस बी कहलाता है। अब ए क्रॉस बी का प्रत्येक उपसमुच्चय वो क्या कहलाता है, ए से बी में संबंध कहलाता है। तो सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं, देखो अपन ये बात जानते हैं, देखो रिक्त समुच्चय होता है वो क्या होता है, प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। तो एक तो इसका उपसमुच्चय अपन ले सकते हैं, देखो फाइव ले सकते हैं। जितने इसके उपसमुच्चय होंगे वो सारे क्या कहलाएंगे, जितने इसके उपसमुच्चय होंगे वो सारे क्या कहलाएंगे, ए से बी में संबंध कहलाएंगे। तो इसके उपसमुच्चय मैं देख रहा हूं, देखो इसके उपसमुच्चय मैं देख रहा हूं, देखो एक तो उपसमुच्चय क्या हो जाएगा, फाई हो जाएगा। देखो रिक्त समुच्चय प्रत्येक समुच्चय का क्या होता है, उपसमुच्चय होता है। एक अपन ये बात जानते हैं, देखो इस समुच्चय को खुद को ले लेंगे, प्रत्येक समुच्चय क्या होता है, समय का उपसमुच्चय होता है, तो एक इसका उपसमुच्चय अपन ए क्रॉस बी ले लेंगे। देखो ये तो क्या कहलाता है, रिक्त संबंध कहलाता है, इसको तो अपन कहते हैं इंपटी रिलेशन, रिक्त संबंध कहते हैं। ये कहलाता है सार्वत्रिक संबंध कहलाता है, यूनिवर्सल रिलेशन कहलाता है, ये कहलाता है सार्वत्रिक संबंध कहलाता है, यूनिवर्सल रिलेशन कहलाता है। अब इसके अलावा इसके जितने भी उपसमुच्चय होंगे वो सारे क्या होंगे, ए से बी में संबंध होंगे। देखो इसका उपसमुच्चय ले लेंगे, जैसे अपन ने ले लिया वन थ्री ले लिया, देखो वन थ्री ले लिया अपन ने, ये ले लिया देखो आर फोर बराबर अपन ने ये ले लिया, देखो वन थ्री ले लिया, वन फोर ले लिया। देखो इन सबको अपन क्या कह सकते हैं, ए से बी में संबंध कह सकते हैं। देखो सारे क्या कहलाएंगे, ए से बी में संबंध कहलाएंगे। सभी को अपन ए से बी में क्या कह सकते हैं, संबंध कह सकते हैं। देखो एक बार दोबारा अपन बात कर रहे हैं, देखो संबंध का मतलब क्या होता है, भाई कार्तीय गुणनफल ए क्रॉस बी के प्रत्येक उपसमुच्चय को अपन क्या कह सकते हैं, ए से बी में संबंध कह सकते हैं। अब अगर ए बराबर अपन ये लेते हैं, बी बराबर ये लेते हैं, तो ए क्रॉस बी के अंदर ये एलिमेंट आएंगे। देखो अब इसके जितने भी उपसमुच्चय होंगे वो सारे क्या कहलाएंगे, ए से बी में संबंध कहलाएंगे। देखो अब एक तो इसका उपसमुच्चय क्या हो जाएगा, फाई हो जाएगा। तो एक तो अपन क्या कर सकते हैं, समुच्चय ए से बी में अपन रिक्त संबंध डिफाइन कर सकते हैं। भाई ऐसा भी संबंध हो सकता है कि उस गुणधर्म का पालन करने वाला या उस प्रॉपर्टी का पालन करने वाला कोई भी अवयव नहीं मिले। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अपन देख सकते हैं, मान लो ये संबंध डिफाइन कर दिया मैंने, देखो ए से बी में समुच्चय ले लिया अपन ने, एन ले लिया, सपोज समुच्चय अपन ने ले लिया, एन ले लिया। अब यहाँ पे मैंने ए से बी, ए का बी से संबंध इस टाइप से डिफाइन कर दिया, ए स्क्वायर बराबर माइनस बी, यानी ए का बी से संबंध होगा यदि ए का स्क्वायर किसके बराबर आएगा, माइनस बी के बराबर आएगा। तो अपन ये बात जानते हैं किसी भी संख्या का स्क्वायर माइनस बी के बराबर नहीं हो सकता। देखो तो इसका मतलब इसके अंदर कोई भी क्रमित युग्म नहीं आएगा, कोई भी अवयव नहीं आएगा। तो ऐसे संबंध को अपन क्या कहेंगे, रिक्त संबंध। ऐसे संबंध को अपन कहेंगे रिक्त संबंध, रिक्त संबंध कहेंगे। देखो तो ए से बी में एक तो क्या हो जाएगा, देखो रिक्त संबंध हो जाएगा। एक अपन ए क्रॉस बी का उपसमुच्चय क्या ले सकते हैं, ए क्रॉस बी ले सकते हैं। देखो अपन ये बात जानते हैं प्रत्येक समुच्चय क्या होता है, समय का उपसमुच्चय होता है। तो ए क्रॉस बी का उपसमुच्चय क्या हो जाएगा, ए क्रॉस बी हो जाएगा, जिसको अपन कहते हैं सार्वत्रिक संबंध कहते हैं, यूनिवर्सल रिलेशन कहते हैं। इसके अलावा इसके जितने भी उपसमुच्चय हो सकते हैं वो सारे क्या कहलाएंगे, ए से बी में संबंध कहलाएंगे। देखो वैसे अगर अपन देखें तो इसके कितने उपसमुच्चय हो सकते हैं भाई, यहाँ पे कितने अवयव आ रहे हैं, एक दो तीन चार, और अगर यदि किसी समुच्चय में चार अवयव होते हैं तो उसके उपसमुच्चय कितने होते हैं, दो की पावर चार, यानी कितने होते हैं, सोलह होते हैं। तो इसका मतलब सोलह अपन ए से बी में संबंध अपन डिफाइन कर सकते हैं, यानी ए से बी में सोलह संबंध अपन डिफाइन कर सकते हैं। देखो अब सीधी सी भाषा में अगर अपन बात करें तो देखो ए से बी में संबंध होने के लिए क्या जरूरी है, पहला अवयव ए का होना चाहिए, दूसरा अवयव बी का होना चाहिए। फिर किसी को भी अपन क्या कर सकते हैं, ए से बी में संबंध कर सकते हैं। पहला अवयव आपको ए का लेना है, दूसरा अवयव आपको बी का लेना है, तब वो क्या कहलाएगा, ए से बी में संबंध कहलाएगा। छोटा सा एक एग्जाम्पल देखें, जैसे मान लो ए बराबर मैंने ये ले लिया, देखो ए बराबर अपन ने लिख दिया वन टू, बी बराबर मैंने लिख दिया जैसे ए बी लिख दिया।
तब ए से बी में संबंध नहीं है, तब ए से बी में संबंध नहीं है, तब अपन बात कर रहे हैं ए से बी में संबंध नहीं है। पहला ऑप्शन मैंने ये लिख दिया, देखो आर वन बराबर मैंने लिख दिया, ये लिख दिया वन ए लिख दिया, फिर टू बी लिख दिया। सेकंड मैंने लिख दिया, ये लिख दिया, are to बराबर मैंने लिख दिया ए वन लिख दिया, साथ में मैंने लिख दिया बी टू लिख दिया। थर्ड मैंने ऑप्शन ये लिख दिया, देखो आर थ्री बराबर मैंने लिख दिया फाइव लिख दिया। फोर्थ लिख दिया मैंने लिख दिया सेकंड व थर्ड, सेकंड व थर्ड। तो यहाँ अपने को ये पूछा गया, एक बेसिक क्वेश्चन की अपन बात कर रहे हैं, देखो यहाँ अपने को ये पूछा गया कि ए से बी में संबंध कौन सा नहीं है। तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो देखो इसके अंदर पहला अवयव ए का आ रहा है, दूसरा बी का आ रहा है, यहाँ भी पहला अवयव ए का है, दूसरा बी का है, तो इसका मतलब इसको अपन ए से बी में संबंध कह सकते हैं। देखो अपन ये बात जानते हैं फाई है वो भी क्या होता है, ए से बी में संबंध होता है। फाई हमेशा क्या होगा, ए से बी में संबंध होगा, रिक्त संबंध होता है, वो क्या होता है, ए क्रॉस बी का उपसमुच्चय होता है, तो इसको अपन ए से बी में संबंध कह सकते हैं। देखो यहाँ अगर अपन बात करें तो देखो यहाँ पे पहला अवयव बी का आ रहा है, दूसरा ए का आ रहा है, तो इसका मतलब इसको अपन ए से बी में संबंध नहीं कह सकते। देखो इसको अपन क्या कह सकते हैं, बी से ए में संबंध कह सकते हैं, इसको बी से ए में संबंध कहा जा सकता है। देखो तो इसका मतलब यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। एक तो साथ साथ आप क्वेश्चन को लिख लें, अगर नहीं लिखा जा रहा है तो अपन क्या करेंगे, पीडीएफ नोट्स आपको उपलब्ध करवाएंगे। भी जो भी क्लास के अंदर अपन लिखते हैं वो सारे नोट्स आपको उपलब्ध करवा दिए जाएंगे, तो कोई अभी चिंता करने की बात नहीं है, एक बार इसको समझ लें, जल्दी ही अपन पीडीएफ नोट्स इसके उपलब्ध करवा देंगे। उसके बाद में अपन बात कर रहे हैं देखो प्रांत व परिसर की। उसके बाद में अपन बात कर रहे हैं प्रांत व परिसर की, domain and range, domain and range. तो डेफिनेशन ये होती है देखो, संबंध आर के, संबंध आर के क्रमित युग्मों की, संबंध आर के क्रमित युग्मों की प्रथम अवयवों का समुच्चय, प्रथम अवयवों का समुच्चय, प्रथम अवयवों का समुच्चय प्रांत व द्वितीय अवयवों का समुच्चय, द्वितीय अवयवों का समुच्चय, द्वितीय अवयवों का समुच्चय परिसर कहलाता है। एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, जैसे कोई संबंध डिफाइन कर देंगे, कोई रिलेशन डिफाइन कर देंगे, फिर ये पूछेंगे इसका प्रांत क्या होगा, परिसर क्या होगा। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, वो जो संबंध आर है उसके जो क्रमित युग्म है, ऑर्डर्ड पेयर है, वो अपन लिखेंगे। देखो उनके अंदर प्रथम अवयवों का जो समुच्चय है उसको तो अपन कहते हैं देखो डोमेन कहेंगे, और द्वितीय अवयवों का जो समुच्चय है वो क्या कहलाता है, परिसर कहलाता है। प्रथम अवयवों का समुच्चय उसको अपन प्रांत कहेंगे, द्वितीय अवयवों का जो समुच्चय वो क्या कहलाता है, परिसर कहलाता है। जैसे कोई भी एग्जाम्पल अपन देख रहे हैं, देखो मान लो ए बराबर मैंने ले लिया, देखो ये ले लिया, एक दो तीन चार, ये ले लिया। बी बराबर सपोज मैंने ले लिया जैसे एक, फिर चार ले लिया, फिर मैंने आठ ले लिया, देखो ऐसे ले लिया। अब ए से बी में अपन एक संबंध ऐसे डिफाइन कर रहे हैं, देखो एक्स का संबंध वाई से ऐसे अपन ने डिफाइन किया है, एक्स का दुगुना वाई है, संबंध अपन ने डिफाइन कर दिया, एक्स का दुगुना वाई है। जहां एक्स है वो तो किसका एलिमेंट है, ए का एलिमेंट है, वाई किसका एलिमेंट है, बी का एलिमेंट है। देखो भाई जैसे अपन आदमियों में जैसे संबंध होते हैं, भाई भाई बहन का संबंध है, माता पिता का संबंध है, वैसे ही क्या होते हैं संख्याओं में संबंध होते हैं। तो यहाँ अगर अपन देखें तो संख्याओं में संबंध जैसे दुगुने का संबंध डिफाइन कर रखा है, भाई एक्स का संबंध वाई से हो जाएगा यदि एक्स का दुगुना कौन है, वाई है, यानी एक्स का अपने से दुगुने के साथ में संबंध होगा, एक्स का अपने से दुगुने के साथ में क्या होगा, संबंध होगा, ऐसे संबंध डिफाइन कर रखा है। तब इसका अपने को प्रांत व परिसर ज्ञात करके बताना देखो, तब इसका प्रांत व परिसर अपने को पूछा गया, देखो इसका प्रांत व परिसर अपने को पूछा गया। तो सबसे पहली बात है देखो आसानी से सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इसकी क्रमित युग्म निकालेंगे। देखो संबंध कैसे डिफाइन कर रखा है उसको अपने को देखना। देखो एक्स का संबंध वाई से कैसे डिफाइन किया, एक्स का दुगुना वाई है, यानी एक्स का दुगुना वाई है, एक्स का अपने से दुगुने के साथ में संबंध होगा। एक्स अपने को कहां से लेना है, देखो ए से लेना है, वाई कहां से लेना है अपने को, बी से लेना है। देखो तो सबसे पहले एक्स का मान मैं ले रहा हूं, देखो एक ले रहा हूं। अब एक का संबंध किससे होगा, देखो भी एक का संबंध किससे होगा, अपने से दुगुने के साथ में, यानी एक का संबंध किससे होता है, दो से, लेकिन दो यहाँ पे है ही नहीं, देखो दो यहाँ पे है ही नहीं, तो इसका मतलब एक का संबंध किसी से भी नहीं होगा। एक का संबंध किससे होता है, दो से, लेकिन दो यहाँ पे है ही नहीं, देखो बी के अंदर है ही नहीं, तो इसका मतलब एक का संबंध किसी से भी नहीं होगा। फिर अगर अपन दो की बात करें तो दो का संबंध किससे हो जाएगा, अपने से दुगुने से, यानी चार से, तो दो का संबंध किससे हो जाएगा, चार से, और चार यहाँ पे है देखो, तो इसके अंदर आ जाएगा दो चार। फिर तीन का संबंध किससे होगा, छह से, छह यहाँ पे नहीं है, देखो छह इसके अंदर नहीं है। फिर अगर अपन बात करें चार की, तो चार का संबंध किससे होगा, आठ से, आठ यहाँ पे है, तो इसका मतलब चार का संबंध किससे हो जाएगा, आठ से हो जाएगा। देखो चार का संबंध किससे हो जाएगा, आठ से हो जाएगा। तो इसके अंदर ये दो क्रमित युग्म आ जाएंगे। तो अगर क्रमित युग्मों की संख्या अगर पूछी जाए तो क्रमित युग्मों की संख्या दो हो जाएगी। देखो अब यहाँ पे अगर प्रांत और परिसर देखें तो अभी अपन बात कर रहे थे, देखो प्रांत क्या होता है, जो क्रमित युग्म है उनकी प्रथम अवयवों का जो समुच्चय है वो क्या कहलाता है, प्रांत कहलाता है। तो प्रांत क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे दो और चार, दो और चार हो जाएगा। देखो परिसर क्या हो जाएगा इसका, डोमेन, ये रेंज क्या हो जाएगा, द्वितीय अवयवों का जो समुच्चय है वो क्या कहलाता है, परिसर कहलाता है। तो परिसर हो जाएगा कितना, देखो चार और आठ, चार और आठ हो जाएगा। देखो तो बेसिक क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जा सकता है। देखो इसी प्रकार कुछ क्वेश्चन अपन करके देख रहे हैं। देखो ए बराबर ये दे रखा है, ए बराबर अपने को दे रखा है, देखो एक दो तीन चार, ऐसे अपने को अठारह तक की संख्या दे रखी है। देखो अठारह तक की संख्या अपने को दे रखी है।
संबंध ऐसे डिफाइन कर रखा है, देखो आर बराबर ये दे रखा है x y, three x minus y is equal to zero, ये दे रखा है देखो। साथ में ये कह रखा है कि एक्स और वाई अपने को कहां से लेने, ए से लेने। देखो वैसे भी अगर अपन बात करें तो अगर एक ही समुच्चय दिया हुआ है तो इसका मतलब एक्स और वाई दोनों अपने को कहां से लेने, उसी समुच्चय से लेने। देखो एक्स और वाई दोनों अपने को वहीं से लेने। देखो तब अपने को प्रांत व परिसर पूछा गया। देखो तब प्रांत व परिसर अपने को पूछा गया। देखो डोमेन और रेंज अपने को पूछी गई है। देखो सबसे पहले अपने को देखो ए के अंदर तो ये अवयव दे रखे हैं, इस संबंध को अपन अच्छी तरह पढ़ेंगे। देखो यहां से अगर थोड़ा सा इसको अपन सोल्व करके देखें, या कहने का मतलब ये हो गया कि x का संबंध y से होगा यदि x को अपन तीन से गुणा करें और उसमें से y घटाएं तो जीरो आना चाहिए। देखो अब इस बात को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो y बराबर थ्री एक्स लिख सकते हैं, देखो ये लिख सकते हैं y बराबर अपन लिख सकते हैं थ्री एक्स लिख सकते हैं। देखो यानी y किसके बराबर है, x के तीन गुने के बराबर है। X का संबंध y से हो जाएगा यदि y क्या है, x का तीन गुना है, y x का तीन गुना है तब आपस में दोनों का संबंध हो जाएगा। देखो अब बिल्कुल आसान सा तरीका है, यहाँ से अपन x के मान रखते जाएंगे। देखो x के मान रखते जाएंगे, y के मान आते जाएंगे। तो कौन कौन से क्रमित युग्म आ जाएंगे इसके अंदर, x और y दोनों के मान किसमें होने चाहिए, समुच्चय ए में होने चाहिए। देखो सबसे पहले अपन x बराबर एक करेंगे तो y बराबर कितना आएगा, तीन, एक तीन आ जाएगा। देखो x बराबर दो करेंगे तो y बराबर कितना आएगा, छः, तीन करेंगे तो कितना आएगा, नौ, चार करेंगे तो कितना आएगा, बारह, पांच करेंगे तो कितना आएगा, पंद्रह, छह करेंगे तो कितना आएगा, अठारह। अब सात करेंगे तो कितना आएगा, देखो इक्कीस, और इक्कीस इसके अंदर नहीं है, इक्कीस इसके अंदर नहीं है, इसका मतलब सात का संबंध किसी से भी नहीं होगा। देखो केवल इतने क्रमित युग्म आएंगे, देखो केवल इतने क्रमित युग्म आ जाएंगे। अब यहाँ पे अगर अपन देखें तो इसका प्रांत कितना हो जाएगा, देखो प्रांत, प्रांत हो जाएगा one two three four five six, ये हो जाएगा, प्रांत हो जाएगा one two three four five six. ऐसे अगर अपन परिसर की बात करें तो परिसर क्या हो जाएगा, द्वितीय अवयवों का जो समुच्चय है वो क्या कहलाता है, परिसर कहलाता है। तो परिसर हो जाएगा कितना, देखो तीन छः नौ बारह पंद्रह और अठारह, ये हो जाएगा। तो इस तरीके से आसानी से अपन प्रांत और परिसर ज्ञात कर सकते हैं। देखो एक समुच्चय ऐसे डिफाइन कर रखा है, देखो संबंध ऐसे डिफाइन कर रखा है। कुछ एग्जाम्पल अपन करके देख रहे हैं। देखो वन प्लस एक्स, यहां दे रखा है वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये दे रखा है। देखो एक्स का मान अपने को लेना, देखो less than equal to five, साथ में एक्स क्या होनी चाहिए, देखो एक नेचुरल नंबर होनी चाहिए, प्राकृत संख्या होनी चाहिए। देखो तो यहाँ पे अपने को ये पूछा गया है कि इसके अंदर कौन कौन से क्रमित युग्म आएंगे, कौन कौन से क्रमित युग्म आएंगे, फिर इसका प्रांत और परिसर अपन निकालेंगे। देखो अब एक्स पे क्या कंडीशन दे रखी है, देखो सबसे पहले अपन ये देखेंगे। देखो एक्स एक प्राकृत संख्या होनी चाहिए और उसका मान क्या होना चाहिए, less than equal to five होना चाहिए। देखो ऐसी प्राकृत संख्या जो पांच या पांच से छोटी है वो अपने को लेनी है। देखो तो एक्स का मान क्या क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर अपन देखें तो एक्स बराबर हो जाएगा वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, देखो थ्री हो जाएगा, फोर हो जाएगा और फाइव हो जाएगा। देखो अब ये एक्स के मानों पे कंडीशन है, एक्स के मान यहाँ पे रखेंगे देखो, तब जो मान आएगा उस पर कोई कंडीशन नहीं है, वो मान कोई भी आ सकता है। एक्स का मान कहाँ से लेना है अपने को, यहाँ से लेना है देखो। एक्स का मान अपने को लेना है one two three four five लेना है। ये मान रखने पे जो मान आता है वो कोई भी आ सकता है। तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो कौन कौन से क्रमित युग्म आ जाएंगे देखो इसके अंदर। एक्स बराबर अगर अपन वन रखेंगे तो ये बनेगा देखो टू, यहाँ एक्स की जगह वन रखेंगे तो भी ये टू बनेगा देखो। फिर एक्स की जगह रखेंगे टू तो यहाँ पे बनेगा थ्री, यहाँ पे एक्स की जगह टू रखेंगे तो ये बनेगा कितना फाइव, फाइव बनेगा देखो। एक्स की जगह थ्री रखेंगे तो इधर फोर बनेगा, यहाँ पे थ्री रखेंगे तो कितना बनेगा दस बनेगा देखो। चार रखेंगे तो ये कितना बनेगा पाँच बनेगा, यहाँ पे चार रखेंगे तो ये कितना बन जाएगा सत्रह बन जाएगा देखो। पाँच रखेंगे तो इधर कितना बनेगा छः, एक्स की जगह मैं पाँच रख रहा हूँ देखो यहाँ पे, इधर एक्स की जगह पाँच रखेंगे तो ये कितना बन जाएगा, एक्स की जगह पाँच रखेंगे तो ये बनेगा कितना ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स बन जाएगा देखो। अब कई स्टूडेंट इस बात की कंफ्यूजन में रहते हैं, देखो यहाँ पे इस पे कंडीशन नहीं है, वन प्लस एक्स स्क्वायर का मान कितना भी आ सकता है। एक्स का मान अपने को क्या लेना है देखो एक दो तीन चार पाँच लेना है, भी ऐसे नहीं कि इसका मान भी देखो इसका मान भी इससे ज़्यादा नहीं आ सकता। जैसे दस आ गया तो कहेंगे कि एक्स का मान दस क्यों आ गया, एक्स का मान कुछ भी हो सकता है। एक्स का मान है वो क्या लेना है अपने को एक दो तीन चार पाँच लेना है देखो एक्स का मान एक दो तीन चार पाँच लेना है, मान रखने पे जो मान आता है वो कोई भी हो सकता है देखो। एक्स पे अपने को कंडीशन दी हुई है देखो। तो यहाँ अगर अपन देखें तो ये क्रमित युग्म आएंगे देखो, यानी कितने क्रमित युग्म हो जाएंगे पांच। तो क्रमित युग्मों की संख्या अगर पूछी जाए तो संख्या कितनी होगी पांच। प्रांत यहाँ पे निकालें देखो प्रांत डोमेन अगर अपन देखें तो क्रमित युग्मों के प्रथम अवयवों का जो समुच्चय है वो क्या कहलाता है प्रांत कहलाता है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा देखो दो तीन चार पाँच छः ये हो जाएगा। ऐसे अगर अपन परिसर की बात करें तो परिसर कितना हो जाएगा देखो दो पाँच दस सत्रह और छब्बीस ये हो जाएगा देखो। तो यहाँ अपन देख सकते हैं इसका प्रांत अपन निकाल सकते हैं, परिसर अपन निकाल सकते हैं देखो। प्रांत और परिसर से ज्ञात करने से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा, जाते हैं। तो कुछ क्वेश्चन अपन करके देख रहे हैं देखो एक्स से एक्स क्यूब, एक्स अपने को दे रखी है देखो दस से छोटी, एक्स अपने को दे रखी है देखो दस से छोटी अभाज्य संख्या दे रखी है, दस से छोटी अपने को अभाज्य संख्या दे रखी है देखो, दस से छोटा प्राइम नंबर अपने को दे रखा है। अभाज्य संख्या का मतलब होता है ऐसी संख्या जिसके केवल और केवल दो फैक्टर होते हैं, एक है वो अभाज्य संख्या नहीं है, अभाज्य संख्या दो होती है, तीन होती है, पांच होती है देखो। अब इसका अपने को क्या निकालना है प्रांत और परिसर निकालना है देखो। एक्स क्या दे रखा है दस से छोटी अभाज्य संख्या दे रखी है, तो सबसे पहले अगर अपन एक्स का मान देखें तो एक्स का मान क्या क्या हो जाएगा, एक्स का मान कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, एक है वो अभाज्य संख्या नहीं होती है, तो ये अभाज्य संख्या का मतलब होता है जिसके केवल और केवल दो फैक्टर हो देखो। फिर कितना आ जाएगा देखो तीन आ जाएगा, फिर कितना आ जाएगा पाँच, फिर कितना आ जाएगा सात, सात आ जाएगा देखो। फिर आठ भी अभाज्य संख्या नहीं है, नौ भी नहीं है, दस से छोटी लेनी थी तो ये मान अपन लेंगे देखो। अब एक्स के मान अपन यहाँ पे रखेंगे देखो, एक्स के मान यहाँ पे रखेंगे तो कौन कौन से क्रमित युग्म आ जाएंगे, एक्स के मान यहाँ से अपन रखेंगे तो एक्स की जगह दो रखेंगे तो ये देखो दो आएगा, ये आएगा आठ आएगा देखो। फिर एक्स की जगह तीन रखेंगे तो ये तीन आ जाएगा, ये सत्ताईस आ जाएगा देखो।
फिर x की जगह पाँच रखेंगे तो ये पाँच आएगा, ये एक सौ पच्चीस आएगा। फिर x की जगह सात रखेंगे तो ये सात आएगा, ये कितना आ जाएगा? तीन सौ तियालीस आ जाएगा। तीन सौ तियालीस आ जाएगा। अब कहने का मतलब कई स्टूडेंट इस कंफ्यूज में रहते हैं कि x का मान है यानी ये जो मान है ना वो क्या आना चाहिए? सात से, ये दस से छोटा आना चाहिए। ये जो मान है वो दस से छोटा आना चाहिए, ऐसा नहीं है। भी x का मान अपने को दस से छोटा लेना है, मान रखने पे जो मान है वो कोई भी आ सकता है, या आठ भी आ सकता है, सत्ताईस भी आ सकता है, एक सौ पच्चीस भी आ सकता है, ये एक्स क्यूब का मान है। एक्स का मान अपने को इनमें से लेना है, देखो एक्स का मान अपने को इनमें से लेना है। तो यहाँ अगर अपन देखें तो ये सारे देखो ऑर्डर्ड पेयर आएंगे, ये सारे क्रमित युग्म आएंगे। देखो अब यहाँ पे अगर अपन प्रांत और परिसर देखें तो प्रांत और परिसर अपन निकाल सकते हैं। देखो प्रांत कितना हो जाएगा, देखो इसका डोमेन अगर देखें तो दो तीन पाँच और सात ये हो जाएगा। देखो परिसर अगर देखें तो परिसर कितना हो जाएगा, रेंज कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ सत्ताईस एक सौ पच्चीस और तीन सौ तिरालीस, ये हो जाएगा। देखो आठ सत्ताईस एक सौ पच्चीस और तीन सौ तिरालीस हो जाएगा। तो इस तरीके से आसानी से अपन सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे और फिर करके देखेंगे। देखो कुछ क्वेश्चन अपन करके देख रहे हैं। देखो SECOND GRADE 2011 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, SECOND GRADE 2011 के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था। आर बराबर ये दे रखा था, एक्स वाई दे रखा था, वाई बराबर अपने को दे रखा था mod of x minus one, ये दे रखा था। एक्स अपने को दे रखी थी, देखो एक इंटीजर दे रखी थी, साथ में कंडीशन ये दे रखी थी मोड ऑफ एक्स वो क्या होना चाहिए, less than equal to three होना चाहिए। देखो संबंध को इस तरीके से डिफाइन कर रखा है, y बराबर अपने को दे रखा था mod of x minus one दे रखा था, x क्या होना चाहिए, एक इंटीजर होना चाहिए। देखो पूर्णांक संख्या का मतलब क्या होता है, पूर्णांक होना चाहिए। देखो पूर्णांक संख्याएं देखें तो ये सारी पूर्णांक संख्या देखो माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, ये सारी संख्या क्या कहलाती है, पूर्णांक संख्या कहलाती है। देखो तो x एक पूर्णांक संख्या होनी चाहिए और उसका जो मॉडुलस है, मापांक है, वो क्या होना चाहिए, less than equal to three होना चाहिए। देखो तो ऐसी पूर्णांक संख्या कौन कौन सी है जिनका मापांक तीन से कम या बराबर है। तो यहाँ से अगर अपन देखें तो x के मान क्या क्या ले, क्या क्या ले सकते हैं अपन, x बराबर अगर अपन जीरो करेंगे तो इसका मापांक जीरो आएगा, देखो तीन से कम ही आ रहा है। वन भी अपन ले सकते हैं, टू भी अपन ले सकते हैं, देखो थ्री भी अपन ले सकते हैं। ऐसे ही अगर अपन देखें तो माइनस वन, माइनस वन अपन ले सकते हैं क्योंकि माइनस वन का जो मॉडुलस आएगा वो तीन से कम आएगा। देखो तो माइनस वन ले सकते हैं, माइनस टू ले सकते हैं, माइनस थ्री ले सकते हैं। देखो भाई यहाँ पे कंडीशन अपने को ये रखी कि x एक इंटीजर होना चाहिए और उसका जो मॉडुलस है वो क्या होना चाहिए, less than equal to three होना चाहिए। देखो अब ये x के मान अपन यहाँ पे रखते जाएंगे, y के मान आते जाएंगे। देखो ये x के मान अपन यहाँ पे रखते जाएंगे, y के मान आते जाएंगे। तो कौन कौन से ऑर्डर्ड पेयर आ जाएंगे इसके अंदर अगर अपन देखें तो सबसे पहले x बराबर रख दिया मैंने माइनस तीन, x बराबर अगर माइनस तीन यहाँ पे रखते हैं तो कितना आएगा, माइनस चार, और माइनस चार का मापांक कितना होता है, प्लस चार होता है। तो आएगा देखो माइनस तीन और चार।
फिर आएगा देखो माइनस दो रखेंगे तो कितना आएगा, माइनस दो और तीन। एक्स की जगह माइनस दो करेंगे तो ये माइनस तीन बनेगा और माइनस तीन का मापांक हो जाएगा प्लस तीन देखो। फिर माइनस एक रखेंगे अपन, माइनस एक रखेंगे तो ये बनेगा दो। फिर जीरो रखेंगे, जीरो का मतलब कितना हो जाएगा, एक्स की जगह जीरो करेंगे तो एक आएगा देखो। फिर एक करेंगे तो कितना आएगा, जीरो। फिर दो करेंगे तो कितना आ जाएगा देखो, एक्स की जगह दो रखेंगे तो वन आएगा, थ्री रखेंगे तो कितना आएगा, टू आएगा देखो। तो ये सारे ऑर्डर्ड पेयर इसके अंदर आ जाएंगे देखो, ये सारे क्रमित युग्म इसके अंदर आएंगे। अब अपन इस क्रमित युग्मों की संख्या अगर पूछी जाती है तो कितनी हो जाएगी, एक दो तीन तीन छः और सात। क्रमित युग्मों की संख्या कितनी हो जाएगी, सात। अगर अपने को डोमेन पूछा गया, प्रांत अगर पूछा गया है तो प्रांत क्या हो जाएगा देखो, प्रथम अवयवों का जो समुच्चय है उसको अपन कहते हैं प्रांत। तो प्रांत क्या क्या हो जाएगा, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, वन, टू और थ्री, ये इसका प्रांत हो जाएगा देखो। परिसर अगर देखें तो परिसर कितना आएगा, परिसर अगर देखा जाए तो परिसर कितना हो जाएगा, देखो द्वितीय अवयवों का जो समुच्चय है वो क्या कहलाता है, परिसर कहलाता है। तो परिसर देखेंगे तो कितना आएगा देखो, चार तीन दो एक जीरो एक दो ये आ रहा है देखो, तो आ जाएगा कितना, जीरो एक दो तीन और चार, ये हो जाएगा देखो। तो इस तरीके से अपन प्रांत और परिसर ज्ञात कर सकते हैं देखो, इस तरीके से प्रांत और परिसर ज्ञात किए जा सकते हैं देखो। कुछ एग्जाम्पल अपन करके देख रहे हैं, जैसे ए बराबर अपने को दे रखा है वन टू थ्री दे रखा है देखो, ए बराबर अपने को दे रखा है वन टू थ्री, और ए का बी से संबंध इस तरीके से डिफाइन कर रखा है देखो, ए का बी से संबंध इस तरीके से डिफाइन कर रखा है, mod of A square minus B square, वो क्या रहना चाहिए, less than equal to five रहना चाहिए देखो। तब अपने को क्रमित युग्मों की संख्या पूछी गई है देखो इसके अंदर, तब जो ऑर्डर्ड पेयर है उनकी संख्या अपने को पूछी गई है, क्रमित युग्मों की संख्या अपने को पूछी गई है देखो, क्रमित युग्मों की संख्या अपने को पूछी गई है देखो। तो वही तरीका देखो, सबसे पहले अपन यहां से एक मान ले लेंगे देखो, ए और बी दोनों के मान अपने को यहां से लेने हैं, ए और बी का संबंध इस तरीके से डिफाइन कर रखा है देखो, यानी ए के स्क्वायर में से अगर बी का स्क्वायर अपन घटाएं तो वो क्या होना चाहिए, less than equal to five, five होना चाहिए देखो, तब ए का क्या हो जाएगा, बी से संबंध हो जाएगा। तो कौन कौन से क्रमित युग्म आ जाएंगे देखो यहाँ पे, सबसे पहले ए की जगह मान लो मैंने वन फिक्स कर दिया देखो, ए की जगह मैंने वन फिक्स कर दिया। अब यहाँ पे मैं बी की जगह क्या लिखूं कि इसका जो मापांक है वो less than equal to five आए। बी की जगह अपन क्या लिखेंगे, इसका मापांक less than equal to five आए। तो बी की जगह अगर मैं वन लूंगा, मान यहाँ से लेने अपने को देखो, अगर बी की जगह मैं वन लेता हूं तो ये बनेगा देखो जीरो, और जीरो का मापांक क्या होता है, less than equal to five होता है, तो एक का संबंध हो जाएगा एक से देखो। फिर यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ देखो, जैसे अपन यहाँ पे कर रहे हैं मान लो दो कर रहे हैं देखो, एक तो मैंने फिक्स कर दिया, बी की जगह अगर मैं दो करता हूँ तो बी की जगह दो करने पे यहाँ पे कितना बन जाएगा, चार देखो चार बनेगा। और इसका मापांक अगर अपन देखें तो माइनस तीन, माइनस तीन का मापांक कितना हो जाएगा, less than equal to five ही रहेगा देखो, तो एक का संबंध हो जाएगा किससे, दो से, दो से हो जाएगा देखो।
फिर अगर अपन देखें, जैसे मान लो ए की जगह अपन ने वन कर दिया, अब बी की जगह अगर मैं तीन करता हूँ तो बी की जगह तीन करने पे कितना बनेगा, नौ बनेगा देखो। और इसका अगर मापांक अपन देखते हैं तो कितना आएगा, आठ, और आठ क्या है, less than equal to five नहीं है देखो, तो इसका मतलब एक का संबंध तीन से नहीं होगा, एक का संबंध तीन से नहीं होगा, एक का संबंध तीन से, यहाँ पे एक का संबंध एक से हो जाएगा, एक का संबंध दो से हो जाएगा, लेकिन एक का संबंध तीन से नहीं होगा। फिर अपन बात कर रहे हैं देखो, एक ही जगह अपन ले रहे हैं दो ले रहे हैं देखो, एक ही जगह अगर दो लेते हैं अपन तो ये बनेगा चार। अब बी की जगह अपन क्या कर सकते हैं, एक ले सकते हैं देखो, क्योंकि चार माइनस एक कितना बनना है, तीन, तीन less than equal to five आ रहा है देखो, दो का संबंध एक से हो जाएगा देखो, फिर दो का संबंध किससे हो जाएगा, दो से हो जाएगा, फिर दो का संबंध किससे हो जाएगा, ए की जगह मैंने रख दिया देखो दो रख दिया, बी की जगह अगर मैं तीन रखता हूं तो बी की जगह तीन रखने पे ये नौ बनेगा देखो, नौ, और इसका मान अगर देखें तो less than equal to five ही आ रहा है देखो, तो इसका मतलब दो का संबंध किससे हो जाएगा, तीन से भी हो जाएगा, तीन से भी होगा। फिर अपन ले रहे हैं देखो ए की जगह तीन ले रहे हैं, ए की जगह तीन लेने का मतलब कितना हो गया भाई, ए की जगह अपन तीन ले रहे हैं देखो, तीन लेने का मतलब हो गया नौ, नौ हो गया देखो। अब बी की जगह अपन क्या ले सकते हैं देखो एक, अगर बी की जगह मैं एक लेता हूँ, ए की जगह अपन ने तीन ले लिया, बी की जगह अगर अपन एक लेंगे तो एक लेने पे ही क्या बनेगा देखो आठ बनेगा, और आठ है वो less than equal to five नहीं होता है, तो इसका मतलब बी बराबर अपन वन नहीं ले सकते। फिर बी की जगह मैं दो ले रहा हूँ देखो, बी की जगह दो लेंगे तो ये कितना बन जाएगा चार, और इसका मान क्या होता है less than equal to five ही होता है देखो। तो यहाँ से अगर अपन देखें तो तीन का संबंध किससे हो जाएगा, दो से हो जाएगा देखो, ऐसे ही तीन का संबंध किससे हो जाएगा, तीन से हो जाएगा। तो यहाँ पे क्रमित युग्मों की संख्या अगर देखें तो कितनी आएगी, तीन तीन छह और एक सात, सात आ जाएगा देखो। प्रांत और परिसर अगर पूछा जाता है तो प्रांत क्या हो जाएगा देखो एक दो और तीन, प्रांत हो जाएगा एक दो तीन, ऐसे परिसर भी क्या हो जाएगा एक दो तीन हो जाएगा देखो। तो ऐसे अपन क्वेश्चन करके देख सकते हैं देखो। एक क्वेश्चन है देखो, समुच्चय अपने को दे रखा है एन, समुच्चय अपने को दे रखा है एन दे रखा है देखो, और एक्स का वाई से संबंध ऐसे डिफाइन कर रखा है, एक्स का वाई से संबंध इस तरीके से डिफाइन कर रखा है, x plus four y is equal to दे रखा है सिक्सटीन दे रखा है देखो। तब इसका प्रांत व परिसर अपने को पूछा गया देखो, तब इसका प्रांत व परिसर अपने को पूछा गया देखो। मान कहां से रखने देखो, एक्स और वाई दोनों के मान कहां से लेने अपने को, एन से लेने, प्राकृत संख्या नेचुरल नंबर दे रखे हैं देखो, यहां से अपने को मान लेना है देखो, एक दो तीन चार ये सारी संख्या इसके अंदर होंगे देखो। अब यहां से अपने को देखो x का संबंध y से कब होगा, यदि x में अपन फोर वाई जोड़े तो कितना आना चाहिए, सिक्सटीन आना चाहिए देखो, तब x का संबंध y से हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन करने का तरीका ये होता है देखो y को एक तरफ ले लो, x को एक तरफ ले लो, यहां से इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं देखो y is equal to आ जाएगा sixteen minus x upon four, ये आ जाएगा देखो। X को एक तरफ ले लेंगे, y को एक तरफ ले लेंगे, अब एक एक मान रखते जाएंगे देखो। सबसे पहले मैं रखूंगा देखो x बराबर एक, x बराबर एक रखूंगा देखो, x बराबर एक रखूंगा तो y बराबर कितना आएगा, पंद्रह बट्टे चार आएगा, लेकिन पंद्रह बट्टे चार इस समुच्चय के अंदर नहीं है देखो, पंद्रह बट्टे चार वो एक नेचुरल नंबर नहीं है देखो, तो इसका मतलब एक का संबंध किसी से भी नहीं होगा। भाई x का मान यहाँ से अगर अपन रखें तो y का मान क्या आना चाहिए, एक प्राकृत संख्या आनी चाहिए। X और y दोनों अपने को यहाँ से लेना है देखो, एक्स और वाई दोनों अपने को यहाँ से लेने हैं। तो एक्स बराबर अपने वन रखा तो वाई का मान आ रहा है देखो फिफ्टीन अपॉन फोर आ रहा है, जो कि वापिस एन के अंदर नहीं आ रहा देखो। तो इसका मतलब एक का संबंध इससे नहीं होगा देखो। फिर एक्स बराबर दो करेंगे तो कितना आएगा देखो चौदह बट्टा चार आएगा, वो भी क्या एक नेचुरल नंबर नहीं है, फोर्टीन बाई फोर आएगा, वो भी एक नेचुरल नंबर नहीं है देखो। फिर तीन रखेंगे तो कितना आएगा थर्टीन अपॉन फोर आएगा। फिर जब अपन फोर रखेंगे, एक्स बराबर अगर अपन फोर रखते हैं तब वाई बराबर कितना आ जाएगा देखो ट्वेल्व अपॉन फोर, यानी कितना आएगा थ्री, और थ्री किससे बिलोंग कर रहा है देखो एन से बिलोंग कर रहा है देखो। तो जब अपन x is equal to four लेंगे तब वाई का मान कितना आएगा थ्री आएगा देखो। तो यहां से अगर अपन देखें तो कितना हो जाएगा देखो चार का संबंध तीन से हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा तरीका है देखो, एक्स और वाई में एक संबंध इस तरीके से डिफाइन कर रखा था। आपने वो क्या करना है देखो एक्स और वाई दोनों के मान यहां से लेने हैं, तो एक्स को एक तरफ ले लो वाई को एक तरफ ले लो, फिर एक्स के मान रखते जाओ वाई के मान देखते जाएंगे, जो वाई का मान इसके अंदर आएगा उसका संबंध क्या हो जाएगा एक्स से हो जाएगा देखो। तो ये एक्स बराबर अपन एक लिया तो वाई का मान इसमें नहीं आ रहा था, दो पे भी नहीं आ रहा था, जब एक्स बराबर अपन चार लेंगे तब जो वाई का मान आ रहा है वो इसके अंदर आ रहा है देखो। फिर ऐसे ही एक्स बराबर पाँच लेंगे तो भी नहीं आएगा, छः पे भी नहीं आएगा, सात पे भी नहीं आएगा, आठ लेंगे तब आएगा देखो। एक्स बराबर अगर अपन आठ लेंगे तो ये बन जाएगा एट अपॉन फोर, और एट अपॉन फोर का मतलब कितना हो गया टू हो गया देखो। फिर अपन लेंगे देखो नौ तो भी नहीं, दस भी नहीं, ग्यारह भी नहीं, बारह लेंगे तब आएगा देखो बारह, तब इसका मान कितना हो जाएगा वन हो जाएगा देखो। फिर लेंगे कितना एक्स बराबर सिक्सटीन लेंगे, सिक्सटीन लेंगे तब कितना हो जाएगा एक्स बराबर अगर अपन सिक्सटीन लेते हैं तो वाई का मान कितना आ रहा है जीरो, और जीरो एक नेचुरल नंबर नहीं होता है, तो इसका मतलब सिक्सटीन का संबंध भी नहीं होगा देखो, केवल ये होगा देखो। तो क्रमित युग्मों की संख्या अगर पूछी जाए तो क्रमित युग्मों की संख्या कितनी हो जाएगी देखो तीन हो जाएगी। सबसे पहले बात तो देखो क्रमित युग्म वाली बात अपने को अच्छी तरह समझनी है, क्योंकि आगे अपन पढ़ेंगे देखो समतुल्य संबंध चेक करना, सममित संबंध चेक करना, संक्रामक संबंध चेक करना, वहां अपने को इसकी जरूरत पड़ेगी। भी किसी भी संबंध को अगर समतुल्य, सममित या संक्रामक अगर अपने को चेक करना है, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव अगर चेक करना है, तो यहाँ पे अपने को क्रमित युग्म निकाल के भी उसको अपन चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले संबंध को अच्छी तरह पहचानना है और फिर उसके ऑर्डर्ड पेयर निकालना है देखो। अब यहाँ पे अगर अपन देखें तो कितना आ जाएगा देखो इसका प्रांत अगर देखें तो, इसका डोमेन अगर देखें तो डोमेन कितना हो जाएगा चार आठ बारह, ये हो जाएगा देखो। परिसर अगर देखें तो परिसर कितना हो जाएगा, परिसर अगर देखें तो कितना हो जाएगा वन टू थ्री हो जाएगा, ये हो जाएगा देखो। और कोई एग्जाम्पल अपन ले सकते हैं देखो इसी तरीके से ये ये क्वेश्चन एक बार आप ट्राई करके देखना। देखो एक्स और वाई के बीच में संबंध इस तरीके से डिफाइन कर रखा है, x plus two y is equal to ten दे रखा है देखो, समुच्चय अपने को दे रखा है एन दे रखा है, समुच्चय अपने को एन दे रखा है, तो इसके क्रमित युग्म वगैरह निकाल के अपने को ट्राई करनी है। देखो क्रमित युग्म वगैरह अपन निकाल सकते हैं, एक्स का संबंध वाई से इस तरीके से डिफाइन कर रखा है देखो, तो वही तरीका है, यहाँ से वाई बराबर कितना हो जाएगा ten minus x upon two हो जाएगा। अब एक्स के मान रखते जाएंगे, वाई के मान देखते जाएंगे देखो, तो प्रांत और परिसर अपन निकाल सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद में अपन एक बात कर रहे हैं देखो नोट लगा के लिख लेना एक बात, मान लो ए के अंदर तो है एम अवयव, देखो ए में है एम अवयव, बी में है मान लो एन अवयव, ए में एम अवयव है, बी में एन अवयव है। देखो तब ए से बी में अपन कितने संबंध डिफाइन कर सकते हैं उसकी मैं बात कर रहा हूं। देखो ए में मान लो एम अवयव है, बी में एन अवयव है, तब ए से बी में, ए से बी में परिभाषित, ए से बी में परिभाषित संबंधों की संख्या, ए से बी में परिभाषित, सबसे पहले मैं लिख रहा हूं देखो कुल संबंधों की संख्या, कुल संबंधों की संख्या, कुल संबंधों की संख्या, तो वो होता है, उसका फॉर्मूला होता है टू की पावर एम इंटू एन। कैसे आता है वो भी मैं बताऊंगा देखो अभी। यानी अगर ए में एम अवयव है, बी में अगर एन अवयव है, तो ए से बी में कुल अपन इतने संबंध डिफाइन कर सकते हैं। देखो टू की पावर एम इंटू एन संबंध डिफाइन कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं टू की पावर एम इंटू एन, वो अपन समझ रहे हैं। देखो ए में एम अवयव है, बी में एन अवयव है, तो ए क्रॉस बी में कितने अवयव आएंगे? देखो ए क्रॉस बी में आएंगे एम इंटू एन अवयव आएंगे। देखो और अभी अपन बात कर रहे थे ए क्रॉस बी के जितने उपसमुच्चय होंगे उतने ही क्या होंगे, ए से बी में संबंध होंगे। देखो ए क्रॉस बी का प्रत्येक उपसमुच्चय क्या कहलाता है, ए से बी में संबंध कहलाता है। और अगर ए क्रॉस बी के उपसमुच्चयों की बात करें तो कितने हो जाएंगे, अपन ये बात जानते हैं अगर ए में एन अवयव हो तो इसके उपसमुच्चय कितने होते हैं, नंबर ऑफ सबसेट कितने होते हैं, टू की पावर एन होते हैं। देखो टू की पावर एन, तो यहाँ पे इसके उपसमुच्चय कितने हो जाएंगे, टू की पावर एम इंटू एन हो जाएंगे। देखो तो जितने उपसमुच्चय होंगे वो सारे क्या कहलाएंगे, ए से बी में संबंध कहलाएंगे। जितने उपसमुच्चय होंगे वो सारे क्या कहलाएंगे, ए से बी में संबंध कहलाएंगे। अब इसका एक उपसमुच्चय कौन होगा, फाइव ही होगा। देखो एक उपसमुच्चय कौन हो जाएगा, इसका फाइव ही हो जाएगा, यानी रिक्त संबंध भी हो जाएगा। तो इसके अंदर अगर अपन टोटल संबंधों की बात करें तो इसके अंदर फाइव ही शामिल है। देखो तो कई बार एग्जाम के अंदर ये पूछा जाता है, अरिक्त संबंधों की संख्या पूछी जाती है। देखो नॉन इम्पटी रिलेशन, अरिक्त संबंधों की संख्या पूछी जाती है। देखो अरिक्त संबंधों की संख्या पूछी जाती है, तो अरिक्त संबंधों की संख्या अगर पूछेंगे तो वो हो जाएगी कितना, एक कम कर देंगे, देखो टू की power m n minus one, ये हो जाएगी। देखो अरिक्त संबंधों की संख्या कितनी हो जाएगी, टू की power m n minus one. तो याद करेंगे इस बात को। देखो ए में अगर एम अवयव है, बी में एन अवयव है, तब ए से बी में परिभाषित कुल संबंधों की संख्या इतनी होती है। देखो टू की पावर एम इंटू एन, अरिक्त संबंधों की संख्या ही पूछी जाती है। आगे अपन सारी चीजें देखेंगे। देखो समतुल्य संबंध कितने हो सकते हैं, सममित संबंध कितने हो सकते हैं, प्रतिसमित संबंध कितने हो सकते हैं, वो सारी बातें अपन आगे कर, करेंगे। देखो एक बार केवल अपन एक बेसिक बात कर रहे हैं। देखो जितने ए क्रॉस बी के उपसमुच्चय होंगे उतने क्या होंगे, ए से बी में संबंध होंगे। तो ए से बी में संबंध कितने हो जाएंगे, टू की पावर एम इंटू एन। अगर अरिक्त संबंधों की संख्या पूछी जाती है तब हो जाएगी टू की पावर एम एन माइनस वन, ये हो जाएगी। एक एग्जाम्पल अपन समझते हैं। देखो जैसे ये दे रखा है, देखो ए बराबर अपने को दे रखा है, देखो एक्स, एक्स दे रखा है less than equal to five दे रखा है, तथा x अपने को दे रखी है देखो विषम पराकर संख्या, x अपने को दे रखी है विषम पराकर संख्या दे रखी है, देखो विषम पराकर संख्या दे रखी है। ऐसे b बराबर अपने को ये दे रखा है देखो, b अपने को दे रखा है देखो x, x क्या है देखो 10 से छोटी, 10 से छोटी व 2 की सापेक्षिक अभाज्य संख्या दे रखी है देखो, 2 की सापेक्षिक अभाज्य संख्या दे रखी है, 2 की सापेक्षिक अभाज्य संख्या दे रखी है देखो। तब अपने को ये पूछा गया है, तब अपने को पूछा गया है ए से बी में परिभाषित, ए से बी में परिभाषित अरिक्त संबंधों की संख्या पूछी गई है देखो, अरिक्त संबंधों की संख्या अपने को पूछी गई है देखो। तो सबसे पहले अगर अपन देखें तो ए के अंदर कौन कौन से एलिमेंट आ जाएंगे देखो भी ए बराबर अपने को इधर रखा देखो एक्स, एक्स क्या देखो 5 से छोटी या बराबर होनी चाहिए और विषम पराकर संख्या होनी चाहिए देखो। तो विषम पराकर संख्या अगर अपन देखेंगे तो कौन कौन सी हो जाएगी, 1 हो जाएगी, फिर 3 हो जाएगी, 5 से कम या बराबर होनी चाहिए तो 1 3 5 हो जाएगा देखो, 1 3 5 हो जाएगी। ऐसे अगर बी की बात करें तो बी के अंदर कौन कौन से एलिमेंट आएंगे, बी कैसे डिफाइन कर रखा देखो 10 से छोटी व 2 की सापेक्षिक अभाज्य संख्या, सापेक्षिक अभाज्य संख्या का मतलब क्या होता है, ए व बी, ए व बी सापेक्षिक अभाज्य संख्या कहलाती है देखो, ए व बी सापेक्षिक अभाज्य संख्या कहलाती है यदि दोनों का ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर यानी मैसेप है वो कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए देखो, दोनों का मैसेप है कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए। अगर ए और बी का मैसेप है अगर 1 है तब ए और बी क्या कहलाती है, सापेक्षिक अभाज्य संख्या कहलाती है देखो। अभाज्य संख्या अलग है, सापेक्षिक अभाज्य का मतलब केवल इतना देखना है कि दोनों का ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर है वो क्या होना चाहिए, 1 होना चाहिए। जैसे इसकी बात करें अपन मान लो 4 और 5 की बात करें देखो, तो 4 अभाज्य संख्या नहीं है लेकिन दोनों सापेक्षिक अभाज्य संख्या है देखो। ऐसे अगर अपन बात करें 5 और 6 की देखो, 6 अभाज्य संख्या नहीं है लेकिन दोनों क्या है, रिलेटिवली प्राइम में सापेक्षिक अभाज्य संख्या देखो, दोनों रिलेटिवली प्राइम संख्या है। तो 10 से छोटी व 2 की सापेक्षिक अभाज्य संख्या कौन कौन सी हो जाएंगी, 1 अपन ले सकते हैं देखो, क्योंकि 2 और 1 का मैसअप है कितना आएगा, 1 आएगा देखो, 3 अपन ले सकते हैं, फिर अपन 5 ले सकते हैं, फिर 7 ले सकते हैं, फिर 9 ले सकते हैं देखो, ये सारी संख्याएं अपन ले सकते हैं देखो। अब अपने को ये पूछा गया ए से बी में परिभाषित अरिक्त संबंधों की संख्या पूछी गई है देखो, तो अरिक्त संबंधों की संख्या कितनी हो जाएगी, अभी अपन फॉर्मूला पढ़ रहे थे कितना हो जाएगा, 2 की power m into n minus one, ये हो जाएगा देखो। तो एम और एन का मान यहाँ से रख देंगे कितना हो जाएगा, इसमें कितने एलिमेंट आ रहे हैं देखो 3 एलिमेंट आ रहे हैं, इसमें कितने एलिमेंट हैं 3 2 5, माइनस कितना हो जाएगा 1, यानी आ जाएगा 2 की पावर 15 माइनस 1। इसको जब सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, इसका आंसर आ जाएगा देखो। तो इस तरीके से अपन देख सकते हैं देखो ए से बी में कुल कितने संबंध डिफाइन कर सकते हैं, टोटल इतने संबंध डिफाइन कर सकते हैं देखो। अगर कुल संबंधों की संख्या पूछते तो हो जाती है 2 की पावर 15, अगर अरिक्त संबंधों की संख्या पूछी गई है तो हो जाएगी 2 की पावर 15 माइनस 1।
ऐसे एक होता है देखो प्रतिलोम संबंध, एक होता है प्रतिलोम संबंध, इनवर्स रिलेशन, इनवर्स रिलेशन, प्रतिलोम संबंध, यानी सम, जो संबंध अपन डिफाइन करते हैं उसका उल्टा। मान लो आर है वो ए से बी में संबंध है, देखो माना आर ए से बी में संबंध है, आर है वो ए से बी में संबंध है, तब आर का प्रतिलोम, तब आर का प्रतिलोम आर इनवर्स बी से ए में संबंध होता है, बी से ए में संबंध होता है, बी से ए में संबंध होता है, तथा डिफाइन इस तरीके से करते हैं देखो, तथा आर इनवर्स बराबर होता है बी। अगर ए बी किसके अंदर आ रहा है देखो आर के अंदर आ रहा है, यानी आर इनवर्स के अंदर किस टाइप के एलिमेंट आएंगे देखो बी ए टाइप के एलिमेंट आएंगे। आर इनवर्स के अंदर क्या आएगा, बी ए टाइप के एलिमेंट आएंगे। देखो अगर ए बी आर के अंदर है, अगर ए बी आर के अंदर है तो आर इनवर्स में क्या हो जाएगा, इन दोनों को उल्टा करके लिख देंगे। देखो बी को पहले लिख देंगे, ए को बाद में लिख देंगे। देखो अगर ए बी आर के अंदर आ रहा है तो आर इनवर्स के अंदर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, बी ए टाइप के एलिमेंट आ जाएंगे। देखो यहाँ पर ये बात कह सकते हैं, देखो ये जो संबंध आर है इसका देखो ये प्रांत है, संबंध आर का देखो प्रांत ये है, और ये जो प्रांत है वो आर इनवर्स का क्या बन रहा है देखो परिसर बन रहा है। ये यहाँ पे प्रांत है, जबकि यहाँ पे ये क्या बन रहा है देखो परिसर बन रहा है। तो सीधी सी बात अपन ये कह सकते हैं देखो आर इनवर्स का जो प्रांत होता है वो तो बराबर होता है किसके देखो आर के परिसर के, वो तो बराबर होता है आर के परिसर के, क्योंकि आर का जो परिसर है, आर का परिसर है वो आर इनवर्स का क्या बन रहा है देखो प्रांत बन रहा है, डोमेन बन रहा है। ऐसे अपन ये कह सकते हैं कि आर इनवर्स का जो परिसर होता है, आर इनवर्स का जो परिसर होता है यहां अपन देख रहे हैं देखो वो किसके बराबर होता है, आर के प्रांत के बराबर होता है। कोई वैसे कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट बात नहीं है, देखो सीधा सा अपन ये बात देख सकते हैं। देखो तो प्रतिलोम संबंध जब कंपोजिट फंक्शन वगैरह अपन निकालेंगे वहां अपने को इसकी जरूरत पड़ेगी। देखो तो अगर आर ए से बी में संबंध है तब इसका जो प्रतिलोम संबंध होगा वो क्या होगा, बी से ए में संबंध होगा, और उसको अपन इस तरीके से डिफाइन करेंगे, इस तरीके से उसको अपन डिफाइन कर सकते हैं। कोई भी एग्जाम्पल अगर अपन देखें, जैसे ए बराबर अपन ये ले रहे हैं, देखो ए बराबर अपन ले रहे हैं एक दो तीन चार ले रहे हैं। देखो बी बराबर अपन ने ले लिया मान लो दो चार फिर आठ ले लिया, सात ले लिया, आठ ले लिया, दस ले लिया, देखो ये ले लिया। देखो अब ए से बी में मैं एक संबंध डिफाइन कर रहा हूं, देखो एक्स का संबंध वाई से मैंने ऐसे डिफाइन कर दिया कि एक्स का दुगुना वाई है, एक्स का दुगुना कौन है, वाई है।
X का संबंध अपने y से इस तरीके से डिफाइन किया है कि x का अपने से दुगुने के साथ में संबंध होगा। X का दुगुना y है, यानी x का संबंध y से हो जाएगा यदि x का दुगुना कौन है, y है। X का अपने से दुगुने के साथ में संबंध होगा। देखो तब अपने को पूछा गया आर इनवर्स पूछा गया, देखो आर इनवर्स पूछा गया। तो बिल्कुल आसान सा तरीका है। देखो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, आर निकालेंगे। सबसे पहले अपन आर के क्रमित युग्म निकाल के देख लेंगे, फिर उनको उल्टा करके लिख देंगे। देखो तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो आर में कौन कौन से क्रमित युग्म आ जाएंगे। पहला अवयव आपको समुच्चय ए से लेना है, दूसरा अवयव समुच्चय बी से लेना है। पहला अवयव समुच्चय ए से लेंगे, दूसरा अवयव कहां से लेंगे, समुच्चय बी से लेंगे। देखो तो सबसे पहले मैं ले रहा हूं, देखो एक ले रहा हूं यहाँ पे। एक का संबंध किससे हो जाएगा, एक का अपने से दुगुने के साथ में संबंध होगा, यानी दो के साथ में संबंध हो जाएगा। देखो दो का संबंध किससे होगा, चार से, दो का चार से संबंध हो जाएगा। तीन का संबंध किससे हो जाएगा, छह से, लेकिन छह यहाँ है ही नहीं। देखो तो तीन का संबंध किसी से नहीं होगा। फिर चार की बात करें तो चार का संबंध किससे हो जाएगा, आठ से। आठ है यहाँ पे तो इसका मतलब चार का संबंध आठ से हो जाएगा। देखो तो आर के अंदर ये सारे क्रमित युग्म आएंगे, आर के अंदर ये सारे क्रमित युग्म आएंगे। देखो तब अगर आर इनवर्स लिखना लिख, लिखना है तो आर इनवर्स क्या हो जाएगा, देखो एक दो है इसकी जगह लिख देंगे अपन दो एक, दो एक लिख देंगे। देखो दो चार है इसकी जगह अपन लिख देंगे चार दो लिख देंगे। देखो चार आठ है इसकी जगह अपन लिख देंगे आठ चार लिख देंगे। देखो ये आर इनवर्स हो जाएगा। देखो ये हो जाएगा आर इनवर्स हो जाएगा। उसके बाद में अपन बात कर रहे हैं देखो टाइप्स ऑफ रिलेशन की। उसके बाद में अपन बात कर रहे हैं types of relation, types of relation, संबंधों के प्रकार, संबंधों के प्रकार। सबसे पहले अपन एक देखते हैं देखो तत्समक संबंध। सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं किसकी, तत्समक संबंध की, आइडेंटिटी रिलेशन। सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं तत्समक संबंध की, देखो आइडेंटिटी रिलेशन। तत्समक संबंध को इस तरीके से डिफाइन करते हैं, देखो समुच्चय ए पर, पहले एक बार परिभाषा देख लेते हैं फिर मैं समझाता हूं। देखो समुच्चय ए पर संबंध आर तत्समक संबंध कहलाता है, तत्समक संबंध कहलाता है। यदि ए के प्रत्येक अवयव का, यदि ए के प्रत्येक अवयव का, ए के प्रत्येक अवयव का समय और केवल समय से संबंध हो, समय और केवल समय से संबंध हो, एग्जाम में कम से कम एक क्वेश्चन पूछा जाता है और बिल्कुल आसानी से अपन देख सकते हैं। देखो तत्समक संबंध का मतलब क्या है? देखो समूचे ए पर संबंध आर तत्समक संबंध कहलाता है यदि ए के प्रत्येक अवयव का, प्रत्येक अवयव का समय और केवल समय के साथ में संबंध होना चाहिए। देखो समय और केवल समय की बात कर रहे हैं यहाँ पे, यानी अगर एक का एक से संबंध है तो फिर एक का दो से भी नहीं होना चाहिए, तीन से भी नहीं होना चाहिए। समूचे ए में जितने भी अवयव हैं प्रत्येक का खुद और खुद के साथ में संबंध होना चाहिए, प्रत्येक अवयव का खुद का खुद के साथ में संबंध होना चाहिए, केवल और केवल समय से संबंध होना चाहिए, केवल और केवल स्वयं से संबंध होना चाहिए, तब उसको अपन क्या कहते हैं, तत्समक संबंध कहते हैं। तब वो क्या कहलाता है, आइडेंटिटी रिलेशन कहलाता है। देखो कोई भी एग्जाम्पल अगर अपन देखें, जैसे ही मान लो ए बराबर ले लिया मैंने, देखो वन टू थ्री ले लिया, ए बराबर अपन ने वन टू थ्री ले लिया। देखो तब निम्न में से मान लो अपन समझने के लिए देख रहे हैं, देखो तब निम्न में से तत्समक संबंध है, तब निम्न में से तत्समक संबंध है वो अपन देख रहे हैं। देखो पहला मैंने लिख दिया, ये लिख दिया, देखो समझने के लिए अपन देख रहे हैं, देखो आर वन बराबर मैंने ये लिख दिया, देखो आर वन बराबर मैंने लिख दिया एक एक लिख दिया, फिर मैंने दो दो लिख दिया, ये लिख दिया। Are to बराबर मैंने लिख दिया, ये लिख दिया, देखो एक एक लिख दिया मैंने, दो दो लिख दिया मैंने, और फिर मैंने एक तीन लिख दिया। आर थ्री बराबर मैंने लिख दिया एक एक लिख दिया, फिर दो दो लिख दिया, फिर तीन तीन लिख दिया। देखो आर फोर बराबर मैंने ये लिख दिया, देखो एक एक लिख दिया, आर फोर बराबर अपन लिख रहे हैं देखो एक एक, आर फोर की बात अपन कर रहे हैं, आर फोर बराबर अपन लिख रहे हैं देखो एक एक दो दो तीन तीन, फिर एक तीन लिख रहा हूं, देखो ये लिख रहा हूं। आर फाइव बराबर मैं लिख रहा हूं देखो फाइव फाइव लिख रहा हूं देखो। अब इनमें से अपने को पहचानना है कि कौन सा तत्समक संबंध है। तो तत्समक संबंध की डेफिनेशन में अपन ये पढ़ा, देखो समूचे ए के प्रत्येक अवयव का, प्रत्येक अवयव का संबंध होना चाहिए। समूचे ए में जितने भी अवयव हैं खुद का खुद के साथ में संबंध होना चाहिए और केवल खुद के साथ में ही होना चाहिए। तो यहाँ अपन देख रहे हैं देखो एक का संबंध एक से है, दो का दो से है, लेकिन तीन का तीन से नहीं है। देखो तीन का तीन से नहीं है, इसका मतलब ये ये सममित संबंध नहीं है, ये इसका मतलब ये तत्समक संबंध नहीं है। देखो इसका मतलब ये आइडेंटिटी रिलेशन नहीं है। यहाँ अगर अपन देखें तो एक का एक से है ठीक है, दो का दो से ठीक है, लेकिन तीन का तीन से नहीं है। और फिर आगे अपन देखें तो देखो एक का तीन से भी है, तो इसका मतलब ये भी तत्समक संबंध नहीं है। देखो तत्समक संबंध का मतलब क्या है, समूचे ए के प्रत्येक अवयव का समय और केवल समय से संबंध होना चाहिए। तो एक का एक से है, दो का दो से है, तीन का तीन से, देखो इसका मतलब इसको अपन क्या कह सकते हैं, तत्समक संबंध कह सकते हैं। देखो यहाँ अगर अपन देखें तो देखो एक का एक से है ठीक है, दो का दो से भी ठीक है, तीन का तीन से भी है, लेकिन एक का तीन से हो रहा है। देखो तत्समक संबंध का मतलब क्या है, भी जैसे अपन अपने समाज में बात करते हैं ना, स्वार्थी व्यक्ति, उस टाइप से अपन बात कर सकते हैं देखो। केवल और केवल खुद से मतलब, केवल और केवल अगर खुद से मतलब है तब उसको अपन कहते हैं तत्समक संबंध कहते हैं देखो। तो यहाँ अगर अपन देखें तो देखो एक का संबंध तीन से और आ रहा है, एक का संबंध तीन से, इसका मतलब ये तत्समक संबंध नहीं है देखो। फाई की बात करें देखो, रिक्त समुच्चय की बात करें, रिक्त समुच्चय का मतलब क्या होगा, इसके अंदर कुछ भी नहीं है देखो। रिक्त समुच्चय का मतलब इसके अंदर कुछ भी नहीं है। और तत्समक संबंध होने के लिए क्या होना चाहिए, कम से कम एक का एक से, दो का दो से, तीन का तीन से तो होना ही चाहिए। लेकिन यहाँ अपन देख रहे हैं देखो कुछ भी नहीं है इसके, तो इसका मतलब फाई को भी अपन क्या क्या नहीं कह सकते, तत्समक संबंध नहीं कह सकते देखो। तो इसका मतलब तत्समक संबंध ही हो जाएगा देखो, तत्समक संबंध कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा देखो। तो बिल्कुल आसान सी डेफिनेशन है तत्समक की, प्रत्येक समुच्चय के प्रत्येक अवयव का स्वयं और केवल स्वयं से संबंध होना चाहिए, तब उसको अपन कहते हैं तत्समक संबंध कहते हैं देखो। वैसे अगर अपन कोई एग्जाम्पल देखें देखो, वैसे अगर अपन कोई एग्जाम्पल देखें देखो, समुच्चय ले लिया अपन ने, एन ले लिया देखो, समुच्चय अपन ने एन ले लिया, एक्स का संबंध वाई से अपन ने ऐसे डिफाइन कर दिया देखो, एक्स बराबर वाई, ये संबंध डिफाइन कर दिया देखो। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो तत्समक संबंध का एग्जाम्पल और कोई भी नहीं मिलेगा। ये सीधी सी बात है देखो, अगर कोई स्वार्थी आदमी है तो उसका अपने से बराबर वाले के साथ ही संबंध होता है, अपने जैसे लोग से ही संबंध होता है, अपने से बराबर वाले के साथ ही संबंध होता है। तो यहाँ यानी एक्स, एक्स का संबंध वाई से अगर अपन ऐसे डिफाइन करेंगे तभी वो क्या बनेगा, तत्समक संबंध बनेगा। इसके अलावा और कोई एग्जाम्पल अपने को नहीं मिलेगा, इसके अलावा और कोई एग्जाम्पल अपने को नहीं मिलेगा। तो तत्समक संबंध का अगर एग्जाम्पल देखना तो ये अपन देख सकते हैं देखो, क्यों क्यों देख सकते हैं देखो, इसके अंदर कौन कौन से कर्मित युग्म आएंगे भाई, यहाँ पे कौन कौन से कर्मित युग्म आएंगे देखो, एक्स बराबर अगर अपन एक रखेंगे तो वाई बराबर भी एक आएगा, एक्स बराबर अगर दो रखेंगे तो वाई बराबर भी दो आएगा, तीन रखेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा देखो, चलता जाएगा देखो। तो यहाँ अपन देख रहे हैं प्रत्येक अवयव का खुद के साथ में संबंध आ जाएगा और केवल खुद के साथ ही संबंध आएगा देखो। इसका मतलब इस संबंध को अपन क्या कह सकते हैं, तत्समक संबंध कह सकते हैं, आइडेंटिटी रिलेशन कह सकते हैं देखो। उसके बाद में अपन बात कर रहे हैं देखो समतुल्य संबंध की। एक बार कुछ एग्जाम्पल अपन देख रहे हैं, फिर एक साथ अपन बहुत सारे एग्जाम्पल करेंगे देखो। उसके बाद में अपन बात कर रहे हैं देखो समतुल्य संबंध की, समतुल्य संबंध की अपन बात कर रहे हैं, रिफ्लेक्सिव रिलेशन की अपन बात कर रहे हैं। समतुल्य संबंध का मतलब क्या होता है, समुच्चय ए पर, समुच्चय ए पर संबंध आर, संबंध आर समतुल्य संबंध कहलाता है, समतुल्य संबंध कहलाता है, समतुल्य संबंध कहलाता है। यदि ए के प्रत्येक अवयव का, ए के प्रत्येक अवयव का, स्वयं से संबंध है, ए के प्रत्येक अवयव का स्वयं से संबंध है। यहां मैं केवल इतना लिख रहा हूं, ए के प्रत्येक अवयव का स्वयं से संबंध है, यानी समूचे ए के प्रत्येक अवयव का खुद के साथ में संबंध होना चाहिए, दूसरे के साथ हो तो भी ठीक है, नहीं हो तो भी ठीक है। तत्समक संबंध में क्या लिखा था भी प्रत्येक अवयव का स्वयं और केवल स्वयं से संबंध होना चाहिए, लेकिन यहां दूसरे के साथ भी संबंध हो सकता है, देखो दूसरे के साथ भी संबंध हो सकता है। देखो अर्थात इस बात को अपन ऐसे रिफाइन कर सकते हैं, देखो ए का संबंध ए से होना चाहिए for all A belongs to A. समूचे ए में जितने भी अवयव हैं उनका खुद का खुद के साथ में संबंध होना होना चाहिए, दूसरे के साथ हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तब उसको अपन कहेंगे देखो समतुल्य संबंध कहेंगे, तब वो कहलाता है समतुल्य संबंध कहलाता है। कोई भी एग्जाम्पल अगर अपन देखें, जैसे मान लो ये एग्जाम्पल ले रहे हैं अपन, ए बराबर ले रहे हैं, जैसे वन टू थ्री ले रहे हैं, ए बराबर अगर वन टू थ्री अपन लें, मान लो संबंध मैंने लिख दिया, देखो आर वन बराबर मैंने ये लिख दिया, वन वन लिख दिया मैंने, टू टू लिख दिया मैंने, थ्री थ्री लिख दिया। देखो are to बराबर मैंने ये लिख दिया, वन वन लिख दिया, टू टू लिख दिया, थ्री थ्री लिख दिया, फिर मैंने लिख दिया वन थ्री लिख दिया। देखो आर थ्री बराबर मैंने लिख दिया, ये संबंध लिख दिया, देखो वन वन लिख दिया मैंने, फिर टू टू लिख दिया, केवल इतना लिख दिया। देखो आर फोर बराबर मैंने लिख दिया, फाइव लिख दिया, देखो फाइव लिख दिया। अब अपने को इस संबंध की बात करनी है, देखो ये संबंध कौन सा है। पहली बात तो अगर अपन देखें तो ये संबंध देखो तत्समक संबंध है। तत्समक संबंध का मतलब क्या होता है, प्रत्येक अवयव का स्वयं से संबंध होना चाहिए और केवल स्वयं से संबंध होना चाहिए। तो यहाँ अपन देख रहे हैं देखो समूचे ए के प्रत्येक अवयव का संबंध आ रहा है और केवल स्वयं के साथ में संबंध आ रहा है, तो इसका मतलब तत्समक संबंध है। अब इसको अपन समतुल्य संबंध भी कह सकते हैं, देखो समतुल्य संबंध भी इसको अपन कह सकते हैं, क्योंकि समतुल्य संबंध की रिफ्लेक्सिव रिलेशन की मिनिमम कंडीशन ये है कि समूचे ए के प्रत्येक अवयव का खुद के साथ में संबंध होना चाहिए। तो यहाँ अपन देख रहे हैं देखो समूचे ए के प्रत्येक अवयव का खुद के साथ में संबंध आ रहा है, तो इसका मतलब ये संबंध क्या हो जाएगा, तत्समक संबंध भी हो जाएगा और समतुल्य संबंध भी हो जाएगा। ये तत्समक भी है और समतुल्य भी है, देखो दोनों है, तत्समक संबंध भी है और समतुल्य भी है। देखो यहाँ अगर अपन इस संबंध की बात करें तो देखो यहाँ से अगर अपन यहाँ तक देखें तो इसका मतलब ये तत्समक संबंध है, लेकिन यहाँ अगर अपन बात करें तो देखो एक का संबंध तीन से और आ रहा है, लेकिन तत्समक संबंध में किसी भी अवयव का दूसरे के साथ में संबंध नहीं हो सकता, तो इसका मतलब ये संबंध तत्समक संबंध नहीं है। लेकिन इसको समतुल्य संबंध अपन कह सकते हैं। भाई समतुल्य में क्या होता है कि दूसरे के साथ में संबंध हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। मिनिमम कंडीशन ये है कि प्रत्येक अवयव का खुद के साथ में संबंध होना चाहिए, तो वो कंडीशन यहाँ पूरी हो रही है। देखो प्रत्येक अवयव का खुद के साथ में संबंध आ रहा है, दूसरे के साथ आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। तो ये संबंध की बात करें तो ये देखो तत्समक नहीं है, इसकी बात करें तो ये तत्समक नहीं है देखो, लेकिन क्या हो जाएगा, समतुल्य हो जाएगा। देखो समतुल्य इसको अपन कह सकते हैं, देखो समतुल्य कह सकते हैं। देखो इसकी अगर अपन बात करें तो देखो यहाँ पे एक का संबंध एक से है, दो का दो से है, लेकिन तीन का तीन से नहीं आ रहा। देखो तीन का तीन से नहीं आ रहा है, इसका मतलब न तो ये तत्समक है और न क्या है समतुल्य। देखो तत्समक भी नहीं है और समतुल्य भी नहीं है। देखो तत्समक भी नहीं होगा और समतुल्य भी नहीं होगा, ये अपन कह सकते हैं। देखो तत्समक भी नहीं है और समतुल्य भी नहीं है। देखो फिर अपन बात करें फाई की, फाई के अंदर तो कुछ है ही नहीं। देखो फाई के अंदर कुछ है ही नहीं। समतुल्य होने के लिए क्या होना चाहिए, मिनिमम तीन क्रमित युग्म ये तो होने ही चाहिए। देखो एक का एक से, दो का दो से, तीन का तीन से तो होना ही चाहिए, लेकिन इसके अंदर कुछ भी नहीं है। देखो तो ये संबंध न तो तत्समक है देखो न समतुल्य। देखो ये संबंध भी अपन ये कह सकते हैं फाई है वो देखो न तो तत्समक संबंध है न समतुल्य संबंध है। तो इस तरीके से एग्जाम्पल अपन देख सकते हैं। देखो तो अगर ऑर्डर्ड पेयर निकाल के अगर देखना है तो इस तरीके से अपन आसानी से देख सकते हैं। देखो साथ साथ आपको लिखना है, अगर लिख सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं लिखा जाता है तो अपन पीडीएफ नोट्स भी इसके अवेलेबल करवाएंगे। पीडीएफ नोट्स भी जल्दी अपन अवेलेबल करवा देंगे। जल्दी जो अपनी क्लास है, जो ऑफलाइन बैच है, वहीं से इसको अपन रिकॉर्डेड करेंगे। एक दो दिन के अंदर जो ऑफलाइन बैच है वहीं से ये रिकॉर्डेड होगी क्लास, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। और अगर अपन जैसे मान लो एक समुच्चय ले लिया अपन ने, एन ले लिया, देखो समुच्चय अपन ने ले लिया, एन ले लिया, एक्स का संबंध मैंने वाई से ऐसे डिफाइन कर दिया। देखो एक्स वाई का भाजक है, एक्स वाई का भाजक है, यानी एक्स है वो डिवाइजर है किसका, वाई का, यानी एक्स का भाग वाई में जाता है, ऐसे अपन ने एक संबंध डिफाइन कर दिया। अब एक तो अपन क्रमित युग्म निकाल के चेक कर सकते हैं, एक तो क्रमित युग्म निकाल के चेक कर सकते हैं कि ये समतुल्य है या नहीं। दूसरा तरीका ये है, देखो समतुल्य अगर चेक करना हो तो बिल्कुल आसान सा तरीका है, समतुल्य अपन आसानी से चेक कर सकते हैं। देखो अगर समतुल्य चेक करना है तो इन दोनों को सेम कर लिया करो। देखो y की जगह अपन कर लेंगे x कर लेंगे। देखो y की जगह x करके इसको एक बार दोबारा लिखना, देखो x x का भाजक है, दोबारा लिखेंगे तो क्या आएगा, देखो x x का भाजक है। यानी समतुल्य चेक करने का क्या तरीका है, देखो y की जगह आपको x लिखना है, y की जगह x लिखने पे यदि सही बात आती है, इस समुच्चय की बात करेंगे अपन, इस समुच्चय की प्रत्येक अवयव के लिए अगर सही बात आती है, सत्य बात आती है, तब वो संबंध क्या होता है, समतुल्य होता है। तो यहाँ आप देख सकते हो, चाहे इसमें से कोई भी मान रख लो, x की जगह एक रखेंगे तो आएगा एक एक का भाजक है, अपन जानते हैं एक में एक का भाग जाता है। तो x की जगह दो रखेंगे तो दो दो का भाजक है, यानी ये जो बात है वो हमेशा सत्य बात है, ये जो बात है वो हमेशा सत्य बात है, और सत्य है इसका मतलब इसको अपन क्या कह देंगे, समतुल्य कह देंगे। देखो समतुल्य चेक करने में तो कोई दिक्कत ही नहीं आएगी, देखो समतुल्य चेक करने में तो कोई दिक्कत नहीं है, सीधा सा तरीका है। देखो इन दोनों को सेम कर लेंगे, फिर एक बार रीराइट करेंगे, दोबारा लिखेंगे। अगर दोबारा लिखने पे वो बात सही आ रही है, सत्य बात आ रही है, तो इसका मतलब वो संबंध क्या हो जाएगा, समतुल्य संबंध हो जाएगा। अब क्रमित युग्म निकाल के देख सकते हो आप, देखो भी क्रमित युग्म निकालें तो इसके अंदर देखो ये संख्या होंगी एक दो तीन चार, ये सारी संख्या होंगे, देखो ये संख्या। अब यहाँ पे अगर क्रमित युग्म देखें तो कौन कौन से क्रमित युग्म आएंगे, देखो संबंध कैसे डिफाइन कर रखा है, एक्स का संबंध वाई से होगा यदि एक्स वाई का भाजक है। तो सबसे पहले मैंने एक ले लिया, देखो एक किस किस का भाजक है, एक जिन जिन का भाजक है उसके साथ में उसका संबंध हो जाएगा, तो इसका मतलब एक का संबंध एक से हो जाएगा। देखो फिर एक का संबंध दो से हो जाएगा, फिर एक का संबंध तीन से हो जाएगा, चलता जाएगा देखो। फिर अपन दो लेंगे तो दो का संबंध दो से हो जाएगा, क्योंकि दो दो का भाजक है, दो फिर चार का भाजक है, फिर दो किसका भाजक है, छह का भाजक है। तो यहाँ अपन देख रहे हैं देखो एक का संबंध एक से आ रहा है, दो का दो से आ रहा है, ऐसे ही तीन का तीन से आ जाएगा देखो, तो समतुल्य संबंध हो जाएगा देखो। इस संबंध की अगर अपन बात करें तो ये तत्समक संबंध नहीं है। तत्समक संबंध क्यों नहीं है? क्योंकि देखो एक का तो एक से आ रहा है, लेकिन एक का दो से भी आ रहा है, एक का तीन से भी आ रहा है देखो। तत्समक संबंध का मतलब ये होता है प्रत्येक अवयव का स्वयं और केवल स्वयं से संबंध होना चाहिए। तो तत्समक संबंध का अगर एग्जाम्पल अपन देखें तो जो एक्स बराबर वाई वाला जो एग्जाम्पल अपन ने पीछे लिखा था, ज्यादातर वही एग्जाम्पल अपने को देखने को मिलता है। बाकी जो सामान्य जो संबंध है वो तत्समक संबंध नहीं होंगे, ये अपन कह सकते हैं। देखो कोई भी संबंध डिफाइन कर रखा है, बिल्कुल आसानी से अपन समतुल्य संबंध चेक कर सकते हैं। देखो समुच्चय ले लिया अपन ने, एन ले लिया, देखो ए का संबंध बी से अपन ने इस तरीके से डिफाइन कर दिया कि a plus two B three का मल्टीपल है, थ्री का गुणज है, तीन का गुणज है। देखो गुणज का मतलब होता है मल्टीपल, गुणज का मतलब होता है मल्टीपल। जैसे तीन के मल्टीपल देखें तो कौन कौन से होंगे, तीन छः नौ बारह, ये सारे तीन के मल्टीपल होते हैं। देखो ये सारा सारे होते हैं तीन के गुणज होते हैं। देखो तो यहाँ पे ए से बी का, ए से बी का संबंध इस तरीके से डिफाइन कर रखा है, यानी ए का संबंध बी से हो जाएगा यदि ए प्लस टू बी क्या आ जाता है, तीन का मल्टीपल आ जाता है। तो सबसे पहले अपन चेक कर रहे हैं देखो इसको समतुल्य, समतुल्य चेक करना बिल्कुल आसान है। देखो सीधी सी बात है, बी की जगह ए करके देख लेंगे, देखो बी की जगह ए करके देख लेंगे। ऐसा करने पे यदि सही बात आती है तब वो संबंध क्या हो जाता है, समतुल्य हो जाता है। देखो अगर बी की जगह ए करेंगे तो कितना आएगा, देखो यहाँ पे ए, बी की जगह अगर ए करेंगे तो ये आएगा देखो ए प्लस टू ए, थ्री का गुणज है, तीन का मल्टीपल है, ये आएगा देखो। अब यहां से इसको सरल करें तो ये आएगा देखो थ्री ए, तीन का गुणज है, देखो तीन ए तीन का गुणज है। देखो फिर गुणज का मतलब ये होता है देखो तीन के गुणज होंगे तीन छः नौ ये होंगे। देखो यानी अपनी ऐसे ये कह सकते हैं देखो ऐसी संख्याएं जिनमें तीन का भाग जाता है, जिनमें तीन का भाग जाता है वो क्या होती है, तीन की गुणज होती है। तो यहाँ आप देख रहे हो देखो तीन ए में तीन का भाग चला जाएगा और तीन ए में तीन का भाग चला जाएगा, इसका मतलब ये तीन, तीन ए क्या हो जाएगा, तीन का गुणज हो जाएगा। तो इसका मतलब सत्य बात है देखो, और सत्य बात है इसका मतलब ये संबंध क्या हो जाएगा, समतुल्य हो जाएगा। देखो समतुल्य हो जाएगा। देखो तो ऐसे ही समतुल्य, समित, प्रतिसमित, फिर संक्रामक, फिर तुल्यता संबंध, ये सारी बातें अपन करेंगे देखो, और कम से कम पंद्रह से बीस एग्जाम्पल अपन करेंगे, बहुत सारे एग्जाम्पल अपन करके देखेंगे और आसानी से ये बातें समझेंगे। देखो एक दो दिन में ऑफलाइन जो बैच है वहाँ से अपनी क्लास रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगी। देखो thank you.